चटर पटर यानी कि स्नैकिंग सबको पसंद है, और जब हम स्नैकिंग पे आते हैं, भूख लगती है, तो जो सामने देखता है उस पर टूट पड़ते हैं। मेरी फेवरेट है मट्ठी या फिर masala kaju. अब masala kaju ये नहीं वो जो cashew nut ड्राई फ्रूट वाला, ये सस्ते वाला cashew nut तो बहुत महंगा है, वो तो मम्मी बंद करके रखती है ऊपर, किसी को हाथ नहीं लगाने देती। मैं बात कर रहा हूँ जो डो का बनता है, मैदे का बनता है, काजू की शेप में, half moon, और इसके ऊपर मसाला लगा होता है, चटपटे कुरकुरे, बहुत ही ज़्यादा खस्ता। masala kaju की खास बात यह है कि फटाफट तैयार हो जाता है। आप अपने पसंद का मसाला बना सकते हैं। अगर आपको तीखा पसंद है तीखा बनाइए, खट्टा पसंद है खट्टा बनाइए, खट्टा मीठा पसंद है वैसे बना लीजिए। तो आज जो हम masala kaju बनाएंगे उसके दो हिस्से हैं, एक काजू मतलब वो जो डो बनेगा फ्राई होगा, और दूसरा है मसाला। तो सबसे पहले हम बनाएंगे इसका डो। चलिए शुरू करते हैं masala kaju. masala kaju बनाने के लिए मैंने लिया है मैदा, उसमें जाएगा नमक, जनरस पिंच। इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा बेकिंग पाउडर, थोड़ा सा बेकिंग सोडा, थोड़ी सी अजवाइन, अजवाइन इज ऑप्शनल, इसे मिक्स करेंगे। इसमें जाएगा थोड़ा घी और इसे अब हम मोए कर लेंगे। मोए मतलब जो घी और मैदा है उसे हम रब कर लेंगे। ऐसा करने से क्या होता है, खस्ता बनता है भाई। जो आपका काजू बनेगा वो बढ़िया खस्ता बनेगा, क्रम्बली होगा, पापड़ी की तरह कड़क नहीं होगा। देखिए अभी त्योहारों का सीज़न है, घर पर अगर किसी ने आना है, बार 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 आपको कुछ ना कुछ लाना पड़ता है और लोग भी वो खाकर बोर हो जाते हैं। तो अगर आप अपने घर की कन्वीनियंस पे आराम से इसे बनाएंगे, एक ऐसी चीज़ जो लंबे समय तक चलती है और सबको बहुत पसंद आती है, तो आपकी तो वाहवाही हो जाएगी। और हाँ, इसे आप गिफ्ट भी कर सकते हैं। मतलब अगर आप बनाते हैं इसे तो अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को एक किलो दो किलो पैकेट बनाकर भेज दीजिए, खुश हो जाएंगे वो कि घर की बनी हुई ताज़ी चीज़ आई है। इसमें डालेंगे हम पानी और आटे को हम अच्छे से गूंद लेंगे। चलिए ये डो तैयार। डो को देंगे हम रेस्ट पाँच से दस मिनट का, उसके बाद इसे हमें बेलना है। मसाला बनाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा रेगुलर सॉल्ट, इसमें जाएगा खूब सारा अमचूर, अमचूर की मात्रा थोड़ी ज़्यादा, इसमें जाएगी काली मिर्च और थोड़ी सी लाल मिर्च। Look at these colours. इसे अब हम अच्छे से मिक्स करेंगे। ना मसाला जो भी डालना है वो आपके हाथ में है। आप चाहें तो इसमें चाट मसाला भी डाल सकते हैं, आप चाहें तो इसका जो फ्लेवर है उसे थाई फ्लेवर दे सकते हैं, आप चाहें तो इसे साउथ इंडियन स्टाइल फ्लेवर दे सकते हैं, कड़ी पत्ते का भी फ्लेवर दे सकते हैं, आप चाहें तो इसे इटालियन फ्लेवर दे सकते हैं। देखिए जो मसाला है तो उसका मेन रोल क्या है, जो हमारा काजू बन रहा है वो प्लेन है, सॉल्टेड है। जो मसाला डालेंगे उस मसाले में रिल मिल जाएगा। परफेक्ट, मसाला तैयार है। अब चलते हैं डो की तरफ। डो को बिना सूखा मैदा, आटा या कोई तेल लगाए हमें इसे फैलाना है। एंड डरिए मत, चिपकेगा नहीं क्योंकि इसके अंदर काफ़ी फैट है। इसे सिंपली हमें रोल करना है, कोई डेफिनेटिव शेप नहीं देनी, just roll it out. Make sure कि ये समानता से फैल जाए। अब हमें एक राउंड कटर लेना है और राउंड कटर की मदद से इसकी यूं half moon शेप काटनी है, ये इस तरीके से। अब ये काजू की शेप लगे ना लगे, इसका नाम काजू ही है। वो इसलिए देते हैं क्योंकि लोग कहते हैं इसकी शेप काजू से मिलती जुलती है। इसी का बनता है masala kaju. ये इस तरीके से हमें काटना है। जहां से आपने काटा है बस उसी दिशा में कटर को half moon शेप में काटते जाइए। तय। अब ये जितना भी ट्रिमिंग्स बची है इसे फेंकना नहीं, इसे मिलाना है, दोबारा से बेलना है और इसके और काजू काटने हैं। फिलहाल तेल हमारा वार्म है, माइल्ड वार्म है, उसमें हम डालेंगे हमारे ये काजू। इसे हल्की आंच पर हमें तलना है और जैसे ही ये ज़रा से पकेंगे ये फ्लोट होना शुरू कर देंगे। फ्लोट होने के बाद हम गैस को ज़रा सा ऊंचा करके इसे आराम से ब्राउन होने तक पकाएंगे। देखिए जितना काजू का साइज़ है, मतलब जब आप बेलते हैं फ्राई होने के बाद उसका डबल हो जाएगा, इसीलिए बहुत ज़्यादा मोटा ना बनाएं। हुआ क्या, बहुत ज़्यादा मोटा होगा, फ्राई होने के बाद वो पूरा खिल जाएगा और यूं खुल जाएगा। Snow point. देखिए जब तक ये तैयार हो जाते हैं हम चलते हैं टिप्स एंड ट्रिक्स, जहां पर हम जानेंगे कि masala kaju बनाते वक्त किन बातों का ध्यान रखना है ताकि वो हर बार परफेक्ट निकले। masala kaju उसका जो डो है mathri से बिल्कुल मिलता जुलता है, it's just कि उसकी शेप डिफरेंट है। इसीलिए जब भी आप masala kaju बनाते हैं मेक श्योर कि उसके अंदर बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा ज़रा सा डालें ताकि वो थोड़ा सा ही फूले। ज़्यादा डाल देंगे बहुत ज़्यादा फूल जाएगा, बेकार हो जाएगा। masala kaju एक छोटा सा स्नैक है, क्योंकि इसका साइज छोटा होता है, आप इसको चखने की तरह खा सकते हैं। At the same time masala आप अपनी चॉइस का बना सकते हैं।
ऐसा कहीं नहीं लिखा कि इसको तीखा ही होना चाहिए। इसको आप प्लेन सॉल्टेड, सेंधा नमक से भी इसको सॉल्टेड कर सकते हैं। आप इसके अंदर इटालियन स्टाइल सीजनिंग डाल सकते हैं, इसके अंदर एशियन स्टाइल सीजनिंग, आप चाहें तो मेडिटेरेनियन स्टाइल सीजनिंग डाल सकते हैं। It's all up to you. और हाँ, अगर आप चाहें कि मल्टीग्रेन आटा इस्तेमाल करना, आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। रेशियो होगी जैसे एक कटोरी मैदा और एक कटोरी मल्टीग्रेन, या फिर आप उसके अंदर कुट्टू का भी आटा डाल सकते हैं, आप उसके अंदर राजगीरा का भी आटा डाल सकते हैं, आप उसके अंदर ओट्स का भी आटा डाल सकते हैं। फ्राई करते हुए इसका खास ध्यान रखना है, क्योंकि जब हम फ्राई करते हैं मंद आंच पर फ्राई करना है। जब ये फ्लोट करता है उसके बाद हमें आंच को तेज़ करना है। एक बार ये तैयार हो जाएगा, इसकी शेल्फ लाइफ लंबी है, महीना, दो महीना, तीन महीना बिल्कुल ख़राब नहीं होता। इसलिए ढंग से फ्राई करने के बाद, पूरा ठंडा करने के बाद इसे आपको एयर टाइट कंटेनर में रखना है। और हाँ, जैसे ये गर्मा गर्म आप तेल से निकालें, इसके ऊपर मसाला डालना है ताकि मसाला इसके ऊपर आराम से चिपक जाए। और हाँ, जब भी आप ये बनाएं ना, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए भाई, उनको भी तो पता चले इस खास रेसिपी का राज, मतलब मेरी रेसिपी शेयर कीजिए। देखिए ये अच्छे से ब्राउन हो रहे हैं और अगर आप नोटिस करेंगे ना, ये बढ़िया तरीके से साइड से अगर आप देखेंगे फूल भी गए हैं, ज़्यादा नहीं फूले लेकिन उतने ही फूले जितना कि हमें चाहिए। परफेक्ट। थोड़ा सा और इसे पकाना है, भूरे रंग तक लाना है। Look at that, nice even brown colour. इसे हम निकाल लेंगे। एक्सेस तेल को झाड़ दिया, ये जाएगा सीधा बोल में। अब इसके ऊपर डालेंगे हम हमारा ये होममेड मसाला, खूब सारा। अब इसे हम टॉस करेंगे। आहा, लुक एट that, बहुत ही बढ़िया। लुक एट that, इतना खूबसूरत, बढ़िया इवनली मसाला कोट हो गया इसके ऊपर, कितना खूबसूरत लग रहा है, आधा चांद। चलिए masala kaju तैयार है, अब करते हैं इसको प्लेट। आसानी से बन गया, नाइसली कोटेड मसाला, दो तीन महीने तक भी चलेगा। masala kaju डन। आओ, masala kaju की खास बात यह है कि आप रुकेंगे नहीं एक पे, बार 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 खाते रहेंगे। और अच्छा है, तीन चार लिए, तीन चार इसमें हाथ में लिए और खाते खाते टाइम पास हो जाता है जब आपके पास बहुत टाइम है। और आजकल कई लोगों के पास बहुत टाइम है। क्लियरली डालो सर, क्या कर रहे हो? फूल कर खुल कर खिल जाएंगी, खिल कर खुल जाएंगी, खुल के खिल जाएंगी नहीं, खिल के खुल जाएंगी, खिल खुल खिल खेल खेल हो गया। चलो दोबारा, तो मसाला चांद बोलना चाहिए इसे, masala kaju क्यों बोलते हैं?